ताइम नहीं हो, आज तिलका मांजी भागरपुर्णी शुद्याले, तिलका मांजी जी का जन्म दिवसपत, जन्म उस सब मना रहा है, बड़े धूमदान सब मना रहा है, आप सबी जानते हैं कि तिलका मांजी जी एक आदिवासी जन जाती के थे, और जिन्होंने खास कर पहा और ये जातियों के लिए उन्होंने काफी लड़ाई लड़ी अंग्रेजों से और मैं समस्ताओं कि भारत के पहले आदीवासी नेदा से जिन्होंने अंग्रेजों के साथ मकाबला किया इसलिए पठंच सुतंतता सनानियों के नाम में उनका नाम जो है वो लिया जाना दुख की बास यह है कि इतिहासकारों ने सोतंतता से नानियों के अंतरगत बहुत सारे लोगों का नाम दर्जी किया है लेकिन इतिहास के प्रिष्टों में जो इनका नाम दिया जाना चाहिए था वो ऐसा नहीं हुआ जो कि अभी हम लोग अमरित काल में अंसिन हीरो जिसका हम नाम नहीं जानते वाइसे लोग जिन्होंने नहीं देखा है उन्हों को भी अमरित काल में नाम लाया जा रहा है खोजा जा रहा है तो यह बात विचानी हैं और इस अपसर पर हम लोग इस विश्विद्याले के पुर्व कुलपती, पुरुप्रधरपक और पुर्व सिक्षक के साथ साथ बरतमान सभी सिक्षक और चातर चातरा हैं हमारे भी चुपस्तित हैं और भी सभागार में इनकी स्मिर्टी में हम लोग भासन बगर करेंगे उनकी याद करेंगे बिभिन्ने रूपों में और मेरी जो सोच है कि यह भी शुरिद्याल जो तिलका मांजी जी के नाम पर बना है बाद में कनवर्ट हुआ उसको तिलका सर्च किया जाए उनका लाइफ कैसा था दूसरी चीज है कि उनके जो लड़ाई के तरीके थे वह आखिर कैसे थे यूद्ध का उनका टेक्निक कैसा था जो कि अंग्रेज जिसके पास तोप गन बंदुस्त जितना भी होगा वो सब आधुमी खत्यार थे फिर भी इन्होंने पीर और अंग्रेज के छक्के छोराए और यहींत कंतरी क्या प्रानत जो हुआ कर लाया और वियूत पर और मुंति फासिल लगा दी आज बर्बिशिस दुनिया में नहीं है लेकिन फिर भी उनके कारणामों का, उनके जुद्ध के टेकनिक का, उनके बीर गाथा का या भी शुरुचाल हमेर साथ के लिए भुनगान करेंगा और साथ सोध के माध्यम से और उन्हें आगे बढ़ाएगा बिहार के अलावे दूसरी राजों में और देश अस्तर पर हम उनका नाम को अमर रखेंगे, आगे बढ़ाएगे, यह हमेरी काम है। इस अफसर पर क्या लोगों को संदिर देनाता है? कोई भय ने हुआ और अंत में उन्होंने बड़े-बड़े कोच्छा के छुड़ाया। मैं यह नहीं कर सकता है कि दो पक्षों में कोई जूद्ध है था, लेकिन अतना जरूर है कि जिस कमान को वो अपने हाथ में रखे, उसमें हमेशा साफ़क देए। इसलिए परतेग व कर सकती है